जब कभी भी आप कोई negative बात सोचते या बोलते हैं, तो आप अपनी power की एक unit कम कर देते हैं। आपका दिमाग एक एक powerful machine है, जिसे कैसी भी दिशा देकर amazing results हासिल किये जा सकते हैं। Hello Brain Book Army, स्वागत है आपका Brain Book Channel में जहां पर आप देख सकते हैं Complete Book Summaries। आज मैं आपके लिए Brian Tracy की बुक Change Your Thinking, Change Your Life की Complete Book Summary लेकर आया हूँ। ये बुक हमें बताती है कि हम कैसे अपने अंदर छीपी हुई powers और असाधारन शम्ता को खोजें और कैसे इसका इस्तिमाल करें। राइटर ने इस बुक में बताया है कि हम बहुत खुश किसमत हैं। हम मानव इतिहास के सबसे अच्छे टाइम में जी रहे हैं। हमारे चारों और मौके ही मौके हैं जिनका इस्तिमाल करके अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं। साथ ही साथ राइटर ने ये भी बताया है कि कैसे हम अपनी सोच को बदल कर अपनी लाइफ को बदल सकते हैं। दोस्तों इससे पहले कि आप इस वीडियो में बताई जा रही अनमोल जानकारी में खो जाएं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके अपने चैनल ब्रेन बुक पर मैं आपके लिए लाइफ चेंजिंग और इंस्पाइरिंग बुक्स की कम्प्लीट बुक समरीज लेकर आता हूँ। तो अगर आपने अभी तक ब्रेन बुक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल बटन भी दबा दें ताकि आप देख सकें इन वीडियो को सबसे पहले। इस वीडियो के एंड में मैं बताये गए सभी इंपोर्टन बातों को शौट में दोबारा दोरा दूँगा ताकि इस वीडियो में बताई गई बातें आपको असानी से याद रहें तो इस वीडियो को अंतक देखना मत भूलेगा तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले आपकी शमता, पोटेंशल, आपके विचार और आपका नजरिया इस बात का फैसला करते हैं कि आज आप क्या हैं और भविश्य में क्या होंगे। आप अपने दिमाग में आने वाले शब्दों और विचारों पर कंट्रोल करके अपने भविश्य पर कंट्रोल कर सकते हैं। राइटर ब्राइन ट्रेसी बताते हैं, काफी साल पहले की बात है, 30 साल की एक विवाहित महिला थी, जिसके दो बच्चे थे, उसमें हीन भावना और सेल्फ रिस्पेट की कमी घर कर गई, और उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस नाम की भी कोई चीज नहीं रह गई थी, नेगटि रोड एक्सिडेंट में उसकी यादाश चली गई, अब उसे अपनी पास्ट लाइफ के बारे में कुछ भी याद नहीं था, उसके साथ क्या हुआ, इसे जानने के लिए उसने मेडिकल साइंस की किताबें पढ़कर यादाश जाने के कारणों को स्टड़ी करना शुरू किय इस दोरान एक चमतकार हुआ, वो बिलकुल ही अलग इनसान बन गई, हस्पताल और उसके बाहर सबकी चर्चा का केंदर बन जाने से उसे पहली बार ये एहसास हुआ कि उसकी कोई इंपॉर्टेंस है, उसका भी कुछ महतो है और उसका परिवार भी उसको बहुत चाहता है, वो एक बेहत पॉजटिव, कॉन्फिडेंट और खुले विचारों वाली औरत बन गई, वो हर चीज जो इनसान सोचता या महसूस करता है, वो सब उसने यहीं पर अपने जन्म से सीखी होती हैं, कहने का मतलब है कि एक बच्चे का धिमाग एक कोरे कागस की तरहा होता है, ज आप अपने बारे में जो सोचते या महसूस करते हैं, उसी से फैसला होता है कि आप क्या करते हैं और आपके साथ क्या होता है, जब कभी भी आप अपनी सोच के लेवल को उचा उठाते हैं, तो आप अपनी जिन्दगी के लेवल को बदल देते हैं, आपका केवल एक ही बात पर control है आपकी सोच पर आप फैसला कर सकते हैं कि किस situation में आपको क्या सोचना है किसी घटना को लेकर आपकी समझी आपकी feelings पर positive या negative effect डालती है आपके thoughts और आपकी भावनाएं ही आपके अगले कदम और उसके results को तै करते हैं इन सबकी शुरुआत आपकी सोच के साथ ही होती है positive सोच जीवन के level को उचा उठा देती है और आपको ज़ादा ताकत और self confidence का एहसास कराती है positive सोच केवल एक उच्छा बढ़ाने वाला विजार नहीं है इसका आपकी personality, health और आपकी creativity पर भी पर्याप्त और रचनात्मक प्रभाव पड़ता है आप जितने जादा positive और आशावादी होंगे जिन्दगी की हर field में उतने ही जादा खुश होंगे negative सोच के results ठीक इसके opposite होते हैं वो आपको powerless बना देते हैं और आप जादा कमजोर और खोद में self confidence की कमी महसूस करने लगते हैं जब कभी भी आप कोई negative बात सोचते या बोलते हैं तो आप अपनी power की एक unit कम कर देते हैं और आपको गुसा आने लगता है आप निराश और दुखी महसूस करने लगते हैं कुछ वक्त के बाद negative सोच के कारण आप बिमार भी पढ़ने लगते हैं और अपने relationships को भी खराब कर देते हैं हर बार जब कभी भी आप अपनी सोच और अपने emotions पर पूरा control रखते हैं और खुद को positive रखने के लिए discipline कर लेते हैं तो आपकी भीतरी और बाहरी जिंदगी के लेवल में सुधार होता है Negative feelings के आभाव में आपका brain अपने आप ही positive feelings से भर जाता है Law of substitution कहता है कि आपका दिमाग एक वक्त में एक ही विचार रख सकता है Positive या Negative आप जब भी चाहें Negative सोच को positive सोच के साथ बदल सकते हैं आप इस rule को उस वक्त चान बूच कर positive सोच के साथ लागू कर सकते हैं जब आप किसी बात पर गुसा या नाखोश हो Law of habit कहता है जब आप किसी भी विचार या काम को बार बार करते हैं तो ये आपकी नई आदत बन जाता है आप जब बार बार positive तरीके से ही response देने लगते हैं तो आप अपने subconscious mind पर पूरा control पा लेते हैं साथ ही ये आपका natural process बन जाता है और आपके लिए इसी तरह से सोचना और काम करना आसान हो जाता है इस नियम को लागू करके आप पूरी तरह से positive इंसान बन सकते हैं और अपनी जिंदगी को बदल सकते हैं आपका दिमाग आपका सबसे अच्छा दोस्त या सबसे बुरा दुश्मन हो सकता है आपकी सोच में इतनी ताकत है कि वो आपको healthy या unhealthy अमीर या गरीब पेमस या infamous बना दे आपका दिमाग के कैसी powerful machine है जिसे कैसी भी दिशा दे कर amazing results हासिल किये जा सकते हैं या फिर अफरा तफरी और तबाही फैलाई जा सकती है आपकी जिन्दगी का मुख्य उद्देश अपनी इस amazing ताकत को निखार कर बुद्धिमानी से ऐसी दिशा देने का होना चाहिए कि आप जिस चीज की इच्छा करते हैं उस चीज को achieve कर लें खुद को कामयाब बनाने के लिए आप सबसे पहले बड़े-बड़े सपने देखना शुरू करें क्योंकि दुनिया में किसी भी चीज को बनाने की शुरुआत विचार से ही होती है इसलिए आप जितने बड़े सपने देखेंगे उतने ही बड़े goals को achieve करेंगे कामयाब लोग अपनी सोच में भविश्य में जाकर लौट आने की प्रोसेस की लगातार प्रैक्टिस करते रहते हैं वो खुद को कुछ साल बाद की situation में ले जाते हैं और फिर imagine करते हैं कि अगर उन्होंने अपने सारे goals को achieve कर लिया तो उनकी life कैसी होगी फिर वो उस रास्ते की और देखते हैं जो उनको भविश्य के उस level तक ले जाएगा जहां वो जाना चाहते हैं Law of correspondence के अनुसार आप जो कुछ भी अपने अंदर देख सकते हैं अंत में बाहर भी वैसा ही महसूस करेंगे इसलिए आपको अपने सपनों को जितना हो clarity के साथ देखना चाहिए Writer कहते हैं किसी भी goal को decide करने और उसे हासिल करने के लिए seven steps का एक रास्ता है जिसे आप किसी भी situation में बार बार इस्तमाल कर सकते हैं ये साथ कदम ऐसे काम्याब formula की तरह हैं जिनका इस्तमाल करके आप अपनी जिन्दगी बदल सकते हैं पहला कदम decide करें कि आप करना क्या चाहते हैं दूसरा कदम अपने goals को लिख लें तीसरा कदम कीमच चुकाने के लिए तैयार रहें चौथा कदम plan बनाए पाँचवा कदम अपने plan पर काम करना शुरू करें छटा कदम हर दिन कोशिश करते रहें साथवा कदम कभी हार ना माने चैप्टर 4 decide to become rich राइटर कहते हैं आज ही अपने financial future पर पूरा control हासिल करने का निश्चे करें ऐसे लोगों को observe करें जो आपके field में successful हुए आज अपनी life में apply कर सकते हैं हम physical limitations वाली दुनिया को छोड़ कर अब एक ऐसी दुनिया में आ गए है जहां सब कुछ दिमागी सोच पर ही निर्भर है हम बातों की दुनिया से निकल कर मानसिक यूग में आ गए है आपका भविश्य आपकी इस काबियत पर निर्भर है कि आप अपने दिमाग और अपनी बुद्धी का अपने काम और अपनी जिन्दगी में किस तरह से इस्तमाल करते हैं health, wealth और happiness दिमागी बाते हैं इसलिए आप अपने ले कितना हासिल कर सकते हैं इसकी कोई सीमा नहीं है आप ऐसे practical techniques का इस्तमाल सीखेंगे जिनको अजमा कर हर फील्ड में सफल लोगों ने अपने आसपास मौजूद लोगों से जादा achievements हासिल किये हैं आप सीखेंगे कि कैसे अपनी सोच को बढ़ा करके पारंपरीक सोच के बंदनों को तोड़ सकते हैं ताकि आप चमतकारिक रूप से हर उस गोल को अचीव कर सकें जो कि आप अपने ले decide करते हैं अपने गोल्स को अचीव करने के लिए आप जितनी जादा बार कोशिश करेंगे उतनी ही इस बात की possibility बढ़ेगी कि आप सही वक्त पर सही कदम उठाएंगे अगर आपने अपने लिए clear लिखी हुई goal planning कर रखी है और आप अपनी income को बढ़ाने के लिए जरूरी skills को भी develop करते हैं तो आप अपने लिए एक बहतर जीवन जीने की possibility को बढ़ा रहे हैं आप आज जो भी हैं या होंगे आपके द्वारा किये गए काम या किये जाने वाले कामों की वज़ा से ही होंगे हर बात के लिए दूसरों को कोसने की बजाए आज ही अपनी life की 100% responsibility लें अपने विचारों, शब्दों और काम पर control हासिल कर लें अपने भविश्य के माले खुद बने राइटर कहते हैं कि अपने द्वारा decide किसी भी गोल को अचीव करने के लिए आप हर वो चीज सीख सकते हैं जो आपको सीखनी चाहिए ये थियोरी आपको एक ऐसी रह दिखाती है जहां आप अपने भविश्य पर पूरा control हासिल कर सकते हैं जब राइटर ब्राइन ट्रेसी जवान थे और स्ट्रगल में जुटे हुए थे हार और निराशा के टाइम में इस थियोरी को अपना कर उन्होंने अपनी जीवन को बदल डाला कोई आप से जादा समझदार या आप से बहतर नहीं है कोई आप से बहतर सिच्वेशन में है इसका मतलब ये नहीं है कि वो आप से बहतर है इसका मतलब केवल इतना ही है कि आपकी फील्ड में सफल होने के लिए जिन गुनों की जरूरत है उसने आप से पहले जान लिये है सक्सेस एक तरह की दिमाग की स्थिती है ये आपके अंदर से ही शुरू होती है और धीरे धीरे आपके इर्दगित भी जलकने लगती है जब आप बहतर होने के लिए अपनी सोच को बदलते हैं तो आप बहतर हो जाते हैं बड़े बड़े सपने देख कर और एक अच्छे फ्यूचर की कामना करके आप अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने हाथों में ले लेते हैं लक्षों को लेक कर और उने हासिल करने की प्लानिंग करके आप अपनी लाइफ पर पूरा कंट्रोल हासिल कर लेते हैं चैप्टर 6. Commit to Excellence सबसे ज़्यादा इनाम और सैटिस्फेक्शन उन्ही लोगों को मिलती है जो अपने काम में बहुत अच्छे होते हैं। अपनी फील्ड में दस सबसे काम्याब लोगों में जगा बनाने का संकल्प लें। अपने उन स्किल्स को पहचाने जिनें बहतर बनाने के लिए अच्छे से सीखना जरूरी है। बहतर प्रदर्शन को अपना लक्ष बना कर एक प्लान तैयार करें। और फिर हर दिन और बहतर बनने के लिए काम करते जाएं। महान अचीवमेंट्स को हासिल करने के लिए आप सबसे पहले अपने आपको दिमाग के हर तरह के बंदन से आजाद कर दें। इसी भी चीज को हासिल करने के बारे में सोचने, देखने और महसूस करने की शुरुआत बड़े-बड़े सपने देखने और बड़े गोल्ड डिसाइड करने से ही होती है। आप अपने बारे में क्या सोचते और समझते हैं। ये इस बात पर depend करता है कि आप अपने काम में खुद को कितना effective मानते हैं। अगर आप अपनी पहचान को बनाने वाली प्रमुक बातों को लेकर सहज नहीं हैं, तो आप खुश और self confidence से भरपूर महसूस नहीं कर सकते। अपने बारे में अपनी सोच को बहतर बनाके, कोशिश करेंगे। अपने फील्ड के 10% सबसे successful लोगों में जगा बनाएंगे। फिर भले ही इसके लिए चाहे जितना ही वक्त क्यों ना लगे। केवल इतना सोच लेने से ही आपकी सोच और आपकी personality में बहुत बड़ा बदलाव आ सकता है। चैप्टर 7, Put People First लोगों के साथ आपके relationship की quality और quantity आपकी सफलता और खुशी पर सबसे ज़ादा असर डालती है। अपनी life को इस तरह से organize करें कि आप अपनी field के लोगों के साथ ज़ादा अच्छे relations बना सकें। आप अपनी field के लोगों के साथ ज़ादा से ज़ादा contact बनाएं और positive और successful लोगों के साथ लगातार contact में रहें। इस तरह ज़ादा से ज़ादा लोग आपकी success और happiness को हासिल करने में मददगार होंगे। कोई भी व्यक्ति किसी भी important achievement को अकेले अपने दम पर हासिल नहीं कर सकता। राइटर ब्राइन प्रेसी कहते हैं कि अपने दिमाग में इसे अच्छी तरह से बिठा लें कि relation ही सब कुछ है। आपका कामेक अच्छा relation बनाने वाला इंसान बना होना चाहिए। आपको अपने personal पहचान के groups, अपनी ऊची पहचान वाले groups, club members, अपने consultants के साथ relation बनाने और इस बहतरीन रिष्टे को कायम रखने के लिए हर संभव कोशिश करनी चाहिए। साधतर सफल लोगों की सफलता का राज यही होता है कि उन्होंने एक ऐसे रिष्टे को बनाने और फिर कायम रखने के लिए समय दिया जो कि उनके लिए बहुत वाइदे मन साबित हुआ। इसलिए अगर आप सफल बनना चाहते हैं तो आपको ऐसे लोगों के साथ अच्छे रिलेशन्स बनाने होंगे जो अभी ही उस काम में सफल हैं जो आप करना चाहते हैं। चैप्टर 8, Think Like a Genius राइटर कहते हैं, आप वो नहीं हैं जो आपको लगता है, बलकि वो हैं जो आप सोचते हैं. आपके भीतर पहले की तुलना में जादा बहतर सोचने की शमता है. जब आप सबसे होश्यार और सबसे सफल लोगों की तरह सोचने लगते हैं, तो आपको भी जल्दी उनकी तरह रिजल्ट्स मिलने लगते हैं. राइटर बताते हैं, आपके अद्भुत दिबाग में 18 अरब से जादा सेल्स हैं, उन में से हर एक सेल 20 हजार और सेल्स के साथ जुड़ा हुआ है. इसका मतलब ये है कि आपके दिमाग में आने वाले विचारों की संख्या पूरे युनिवर्स में मॉलिक्यूल्स को मिला लेने पर भी उन से जादा ही रहेगी. आपके पास आपकी imagination से कहीं जादा अधिक तेजी से सीखने और उसे सेव करके रखने की शमता है. कहा जाता है कि when an educated person dies, it is like a large library being burned to ashes. मतलब जब एक शिक्षित व्यक्ति की मौत होती है, तो ये किसी बड़ी library के जलकर राख हो जाने के जैसा होता है. information के इस युग में आपके लिए knowledge ही सब कुछ है और आपके द्वारा हासिल की गई knowledge और उसके इस्तमाल पर ही आपकी success या failure निर्भर करता है. आपके हासिल करने की कोई सीमा नहीं है सिवाए उस सीमा के जो आप खुट तैय करते हैं. आज आप जितना जादा सीखेंगे उतना ही जादा कमाएंगे. अपने फील्ड के बारे में आपकी जानकारी जितनी जादा बढ़ेगी आपका self confidence भी उतना ही बढ़ेगा. जितना जादा होसला और confidence आपके अंदर develop होगा. आपकी अपने बारे में सोच उतनी ही बहतर होगी. और किसी भी काम में आपको रोक पाना किसी के बस की बात नहीं होगी. चैप्टर 9 Unleash Your Mental Powers आपकी लाइफ में जो भी बदलाव होगा वो आपके दिमाग में आए किसी ना किसी थौट के कारण ही होगा. आपके थौट्स ही आपका भविश्य बनाते हैं. आपकी थौट्स में ही आपकी सभी problems के हलची पे हुए हैं और goals को हासिल करने के रास्ते भ पर ही निर्भर करती है जो कहता है अगर आप इसे इस्तमाल नहीं करते तो आप इसे गवाँ देते हैं. कम से कम अच्छी खबर ये है कि आप इस किताब में दी गई तकनीकों को अपना कर अपनी creativity को और जादा बढ़ा सकते हैं. राइटर ने इस book में 80-20 का नियम भी दिया जो खास तोर पर बाधाओं के मामले में लागू होता है. इस मामले में ये नियम कहता है कि आपको अपने लक्ष को हासिल करने से रोकने वाली 80% बाधाएं आपके भीतर ही छीपी हुई हैं. आपको आगे बढ़ने से रोकने वाली सिर्फ 20% बाधाएं ही आपकी बारी दु बहुत सारे लोग तो यही सोचते हैं, इस सिचुएशन और उनके आसपास मौजूद लोग ही उनके लिए सबसे जादा प्रॉब्लम्स खड़ी करते हैं, लेकिन ये आमतोर पर गलत ही होता है, आपके आगे नहीं बढ़ पाने का कारण आप में स्किल्स, अबिलिटी और गु पूरी तरह से कंट्रोल पाना ही आपकी पहली जिम्मेदारी है, आपको उनी बातों पर अपने शब्दों और विचारों को पूरी तरह से केंद्रित रखना है, जो की आप चाहते हैं, इसके साथ ही आपको उन बातों के बारे में नहीं सोचना चाहिए, जो आप नहीं चाह ये आसान सा formula, health, happiness और financial freedom के लिहाज से काफी important है। इस process में आप अपने इर्दगिर्द हर बात को परिशानी या समस्या नहीं बलकि संभावना और मौके के तोर पर देखने लग जाते हैं। आपका गोल इसी तरह से सोचने की आदत को डाल लेना है। और दूसरी सभी आदतों की तरह इसे भी सीखा जा सकता है। आप इसे लगाता repeat करके develop कर सकते हैं। और आखिर में आप हर काम में पूरी तरह से positive और creative इंसान बन जाएंगे। दिन की शुरुआत किसी healthy और postic भोजन से करें। जादा फलो और protein खाएं। जादा पानी पिएं, अनाज और दही जैसी चीजों का सेवन करें। बचने में मुश्किल और ठकाने वाले fatty food ना खाएं। अगर आप जादा fat खाते हैं तो आपके दिमाग का सारा खोन पेट में मौझूद fat को पचाने के लिए digestion process में जुट जाएगा। दूसरी और जब आप दिन की शुरुआत हलके healthy और nutritious नाश्ते से करते हैं तो आप जादा energetic महसूस करेंगे। आप जादा alert और excited होंगे। आप अपने हर दिन के काम करने के लिए जादा excited रहेंगे। आप जादा creative होंगे। यूँके आपके दिमाग तक जादा खून पहुचेगा और आपका दिमाग जादा तेजी से काम करेगा। आप इर्दगिर्द होने वाली बातों में जादा संभावनाय ढूनने में काम्याब रहेंगे। चैप्टर 11 Create Your Own Future सबसे जादा सफल लोग अपने जीवन की planning काफी संभल कर करते हैं। उनकी लाइफ में जो भी problems आई या आने वाली हैं वो हर problem के लिए पहले से ही तयार रहते हैं जिसका result ये होता है कि वो अपने आसपास के लोगों की तुलना में बहतर तरीके से सोच सकते हैं और बहतर फैसले ले सकते हैं। हर सफल व्यक्ति को अपनी life में अनेक problems का सामना करना पड़ता है। लेकिन problem की इस time में भी positive और negative प्रतिक्रिया देने हार मान लेने की बजाए मुश्किल situations में जोरदार वापसी की ये ability आपकी सफलता को तै करेगी। हारवर्ड बिजनस स्कूल के डॉक्टर अबराहिम ने कुछ साल पहले life में होने वाली निराशा के असर को study किया। बहुत सारे लोगों ने motivation और उसके success के साथ सबमंद में research किया और लिखा भी। ले जो बात छोटी बड़ी कंपनियों के लिए कारगर है वो आपके लिए भी कारगर हो सकती है। आपको अपने हर काम में problems को पहले ही देख लेने की practice कर लेनी चाहिए। एक यातरी की तरहां अपने जीवन के सफर को देखें। अब उन negative बातों की कल्प ना करें जो आपके सा से निपटने के लिए एक plan पहले से ही मौजूद है। एक्जामपल के लिए आप क्या करेंगे अगर आपकी नौकरी आज ही चली जाए। आज की दुनिया में नौकरी जाने का खत्रा जादतर लोगों के लिए चिंता का सबसे बड़ा कारण होता है। हाल ही में हुई एक study क काम करने वाले लोगों में 37% से जादा लोग ऐसी चिंता में डूबे रहते हैं। राइटर कहते हैं कि उन्हें एक व्यक्ति का पत्र मिला जिसने पत्र में लिखा था कि उसके दिलो दिमाग में नौकरी जाने का डर बिना किसी बात के इतना गहरा बैट गया है कि उसे और मौको की कमी उसे नौकरी से हाथ दो बैटने की स्थीती की और ले जा रही थी। ब्राइन ट्रेसी जब भी अपने लेक्चर सुनने आएं लोगों से पूछते हैं आपकी अगली नौकरी क्या होगी तो जादतर लोगों के लिए ये सवाल चौकाने वाला होता है। उन् कुल ही नया होता है या तो उन्होंने इस बारे में सोचा नहीं होता या फिर वो इस बारे में सोचना नहीं चाहते। अगर आप इस बारे में पहले से नहीं सोचते तो जब ऐसी नौबत आएगी तो आपके पास कम वक्त होगा और आपको इस बारे में सोचने के लिए पूर किया जाएगा चैप्टर 12 लिव ग्रेट लाइफ लाइफ में आपकी सक्सेस या फेलवर को डिसाइड करने वाले सभी नियमों में अनुरूपता का नियम यानी लौ अफ कर्रिस्पॉंडेंच शायद सबसे जादा इंपॉर्टेंट है जैसे कि हमने पिछले चैप्टर दिखने लगेगी जब आप अपनी सोच बदलते हैं तो अपने जीवन को भी बदल देते हैं आप जो कुछ भी करते हैं उस पर ये नियम लागू होता है आपकी नौलेज और आपकी तयारी ही बाहरी दुनिया में आपकी आमदनी और सफलता को तै करती है हेल्थ और फिटन दुनिया से हमेशा आपकी भीतरी दुनिया की जलक मिलती रहेगी महान फिलोसफर अरिस्टोटल ने तकरीबन 2300 साल पहले लिखा था कि इनसान के हर कदम का अंतिम लक्ष खुशी ही होता है उनका ये मानना था कि किसी भी इनसान द्वारा किये जाने वाले इसी भी काम का अ खुशी हासिल करना हर व्यक्ति का लक्ष होता है उनका कहना था कि हर काम खुशी हासिल करने की और महजे कदम ही होता है तो दोस्तों जैसे कि मैंने आप से कहा था कि इस वीडियो के अंत में मैं बताये गए सारे important points को दोबारा दोहराऊंगा तो चलिए सारी important बातों पर एक आपका दिमाग एक वक्त में एक ही विचार रख सकता है positive या negative आप जब भी चाहे negative सोच को positive सोच में बदल सकते हैं आपका भविश्य आपकी इस काबलियत पर निर्भर है कि आप अपने दिमाग और अपनी बुद्धी का अपने काम और जिंदगी के लिए किस तरह से इस्त माल करते हैं लोगों के साथ आपके रिष्टों की quality और quantity आपकी success और खुशी को सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है आपको अपने लक्ष को हासिल करने से रोकने वाली 80% problems तो आपके भीतर ही चीपी हुई है और 20% problems ही आपकी बहरी दुनिया की है तो दोस्तों मुझे उ और थेंकिंग चेंज और लाइफ बुक पर बना ये वीडियो पसंद आया होगा मैं जल्दी आपके लिए एक नया लाइफ चेंजिंग वीडियो लेकर आऊंगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में आपका समय शुब हो